दोस्तों नमस्कार इस वक्त मैं हूँ एक बहुत ही माननेदा प्राप्त गुरुद्वारे में गुरु का घर है ये कपाल मोचन में तो अभी जैसा के कुछ दिनों से हम यहां इस लाके में आये हुए हैं और इस लाके में बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जिन्हें जाना जाना चाहिए तो इस पवित्र गुरुद्वारे के बारे में इस पवित्र जगहें के बारे में जानकारी देने के लिए यहां के करते हैं वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फते गुरुरु प्यारी साथ संगजी जैस पावन पुष्टरस्थान दे आप जी दरसन कर रहे हो इसदा नाम है गुरुद्वारा साहब पाशए पहले अतिदस्मी स्रीकपाल मोचन साहिब गुरु प्यारी साथ तो कितने कमाल की चीज है कि सिख धर्म की जहां से शुरूआत होती है पहले गुरु श्री गरुचि रानक देव जी में अहां पर और हम्मारे जो आखरी गुर्व सहभा वो भी यहां पर आते हैं तो जहां से शुरुआत होती है और जहां तक यह सलसला चलता है तो सजेसे बनें हैं इस पवित्र जगहन के अच्छेक्श है क्यों आप से यह जानना जी तो गुर्णारंग दिवी जी महाराज उन्हास्थाना ज्यादा गए ने जिते लोक बैमापरमाज ज्यादा पाई होई सी जी अच्छे जी में की एज़ेदा अर्मक स्थान एक पुरातन अर्मक स्थान है ते हिंदुवादा भी बड़ा इस्थे मतलब शर्दा बहुत ज् जी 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 तो गुर्णार गेर जी ने करांगे जानक करांगे कि पाई जड़ा असल जड़ा पाप है वो परमातमदे नाम तो कटे जान देने जी कि उन गुर्णानगदेव जी महाराज एस अच्छान दे आई होई सीगे जी तेक सेट्स ने अपने कर सारे सादू संद्जेडे थे आई होई सी उन परशादे वास्ति सदिया जी गुर्णा सारे सादू संद्ण बैठके गुर्णागदेजी महराज बैठके परशादा शक्री सी दी कुड्रती ती कर मिल aparece कर पुत्तर पैदा कर पैदा होया तो जड़े सादू नोग सी ऑपन्डर्ट लोग सी वा सूत्तक दा परम कर Теперь का दोनाकदेजी महराज ने महाराज केंदे ने पहला पाणी जियो है जित हर्या सब्सक्राइब महाराज केंदे ने सब्सक्राइब महाराज केंदे ने मन का सब्सक्राइब महाराज केंदे ने सब्सक्राइब बहुत महतोपूर्ण बात मित्रू ये है जो मुझे भी समझ में आ रही है मुझे लगता है कि पहली बार हम ये बात जान पा रहे हैं कि हमारे यहां की जर्म के और मृत्यू के समय जो ये चीजें होती है और फिर एक खास तरह की चीजों का निशेद हो जाता है उसो किस तरह से नकारा था गुरू देव ने यहां पर आकर अच्छा दूसरा आप हमें ये बताएं कि फिर जब बाद में दूसरे गुरू जी हमारे यहां पर आते हैं वो कब आते हैं गुरुगोविन सिंह जी महराज समंत सता सोच शाली से गुरुणाज गुरुगोविन सिंग महराज जी जितके भी ते महराज जिते सथे पहली बारे यहां जो कि हुन तक बनाया जयनदा है अच्छा कि यह बताएं आपके जिस जगहें पर गुरु गोविंसिंग महाराजी ठहरे थे तो जो यहां पर हम इस वक्त खड़े हैं आपका गुरुद्वारों के सामने पहली पाश्चाही होगे फिर गुरु गोविंसिंग जी के नाम का गुरुद्वारा है तो कौन सी जग कि कई करण था बेचे ते आसक किते गए ने नियागा कि मतलब एक पुक्तानी हैगा पर यहां ठैरे थे ते इतनी बात है और यकीन यहां पर गुरुद्वारा है उनके नाम का तो असल में तो कहते हैं कि वह हर कंण में वो व्याप्त हैं यहां पर उनकी अपस्तिती आप महसूस कर सकते हैं जब भी आप यहां पर आते हैं तो एक खास तरह है कि शर्दा भाव से और विश्वास से आप भर जाते हैं अच्छा आप एक यह बताएं कि एक तो जैसे सिख धरम के अंदर मानने वाले एक तो आम त्यो क्या उनके अलावा कोई अलग से भी यहां पर त्योहार खास और उसे इस गुरुद्वारे में मना जाता है इस खास तो जए जए तह पर किस तरह की सुविधाये हैं आपके यहां गुरुद्वारे हो गए ठ्ढ़ने की विवस्ता होगी बिलकुल जी ठ्ढ़ वास्ते तो यहां आपके हां सबसे मतलब आगर आप देखें तो सबसे बड़ा मेला कब लगता है सबसे यहां संगत कब जुठती है यहां पर कट तक दी पूर नमस्तिन हो जी अच्छे आजिए गुरुद्व परूब तो यहां पर मतलब लोग बाहर से भी आते हैं दूर दूर से देने जी और अलग अलग तो देने जी बहुत दूर दूर तो यही कि हम दूर जाएं बड़ी अच्छी बात है पर हमारे आस पास में भी बहुत कुछ ऐसा है जिसे जाना जाना चाहिए समझा जाना चाहिए और हमारे यहां डेश की तो खास बात यह है कि हमारे यहां हर कस्बे में, हर गाओं में, हर शेहर में एक अपनी परंपरा है, अपनी मान्यताइं हैं और अपना इतिहास है तो मुझे बहुत अच्छा लग रहा है यहां गुर्दवारा सहब में आकर आप भी जब यहां से गुजरें यहां पास से भी कभी गुजरना हो ज़रूर यहां पर ड्रशन करके जाईएगा आपने हमसे इतनी सारी बातचीत की हमें बहुत अच्छा लगा वाहिग गुरूजी का खलसा वाहिग गुरूजी की खतिव थेंक यू